नमस्कार, sneha ki rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ masala dosa.
Dosa बनाने के लिए हम लेंगे उसना चावल 3 कटोरी, इस कटोरी के नाप से हमने लिया है, और उड़द दाल 1 कटोरी। इनको हम धो के भिगा देंगे और उसमें फिर हम ऐड करेंगे मेथी का दाना 1 चम्मच। ये मेथी दाना है, 1 चम्मच मेथी दाना हम उड़द दाल में डाल के भिगो देंगे और हम इसको 8 घंटे के लिए छोड़ देंगे। दाल हमने और चावल भिगो के रखा हुआ है इस तरह। 8 घंटे हो गए हैं और चावल देखिए इस तरह फूल गया है और दाल भी हमने भिगो के रखी हुई है। ये इस तरह देखिए दाल फूल गई है और इसमें जो मेथी दाना है देखिए वो भी अच्छे से फूल गया है। अब हम इनको पीस लेंगे, एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। पहले हम उड़द की दाल को पीसेंगे, मिक्सी में डालेंगे, फिर हम चावल को डालेंगे, क्योंकि उड़द की दाल बहुत अच्छे से चिपक जाती है, नहीं निकलती है। चावल डालने से दाल अच्छे से निकल जाएगी मिक्सी से। तो पहले हम उड़द की दाल पीसेंगे, फिर हम चावल को पीसेंगे। उड़द दाल और चावल हमने एकदम बारीक पीस ली है। देखिए उड़द दाल है येलो और ये बीच में चावल हैं। इनका टेक्सचर देखने के लिए इसको ऐसे हमने हाथ में उठाया है और इसको इस तरह से रगड़ के देखेंगे कि एकदम स्मूथ पेस्ट है, उसमें बिल्कुल भी दाना नहीं है। दाल का भी ऐसे ही है। अब हम इनको मिक्स कर लेंगे। इसमें हम ऐड करेंगे नमक, 1 चम्मच के करीब नमक है, इसको हम ऐड कर लेंगे और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे, फेंट लेंगे। यानी आटा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसको 8 घंटे के लिए फिर से छोड़ देंगे ताकि ये मिक्स होके अच्छे से फूल जाए। ये आटा ऐसे फूल के ऊपर आ जाएगा।
डोसे का बैटर देखते हैं। 8 घंटे ओवरनाइट रखने के बाद देखिए एकदम फूल गया है खूब अच्छे से। बैटर तैयार हो गया है डोसा बनाने के लिए। देखिए हम दिखा रहे हैं आपको, देखिए कैसे जाली आ गई है खूब अच्छे से, बहुत अच्छे से फर्मेंट हो गया है। अब हम पहले तैयारी कर लेंगे डोसे का मसाला बनाने की, तब तक इसको रख लेते हैं। अब हम एक कढ़ाई ले लेंगे, कढ़ाई में हम डालेंगे, masala dosa बना रहे हैं तो हम आलू का मसाला तैयार कर लेंगे। इसमें हम पहले डालेंगे cooking oil थोड़ा सा, तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा राई, सरसों, और हम इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता हमारे घर में ही लगा हुआ है, घर पेड़ है उसमें। और हम ऐड करेंगे एक कटा हुआ प्याज। अब इसको हम थोड़ा सा हल्का सा गोल्डन होने तक या सॉफ्ट होने तक थोड़ा सा भूंज लेंगे। प्याज हल्का सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे उबले हुए आलू। आलू हमने ये उबाल के छील के रखे हुए हैं, इनको हम ऐसे हाथ से मैश करते हुए डाल देंगे। अब हम इसमें नमक डालेंगे, नमक स्वादानुसार। इसमें 2 टीस्पून डाल रही हूँ। और हम इसमें ऐड करेंगे बाकी मसाले। इसमें धनिया पाउडर नहीं डलता है। हम डालेंगे इसमें हल्दी और थोड़ी सी लाल मिर्च। बाकी हम हरी मिर्च ऐड करेंगे क्योंकि इसमें आप मिर्च चाहें तो कम ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं, तीखा चाहें तो और ज़्यादा डाल सकते हैं, नहीं तो सांभर और चटनी तो रहते ही हैं चटपटे। अब हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च। एक मिर्च मैंने है काट के रखी हुई है। अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। हम इसको अच्छे से मिला लेंगे इस तरह, ताकि मसाला और प्याज अच्छे से मिक्स हो जाएं। इस तरह मसाला तैयार हो गया है डोसे में भरने के लिए।
चलिए अब डोसे की तैयारी करते हैं। तवा गरम हो गया है, उस पर हम बैटर इस तरह डाल देंगे। ये प्रोसेस हम मध्यम आंच पे ही करेंगे और डोसा एक ही डायरेक्शन में हम इस तरह घुमाएंगे। देखिए कितनी सुंदर जाली आ रही है, डोसा खूब अच्छे से फैल रहा है। अब हम इसमें ढक्कन लगा देंगे।
इसका ढक्कन निकाल लेंगे। इसको ऐसे साइड से खुरचते हुए ये एकदम अच्छे से अलग हो गया। अब हम इसमें ये आलू का मसाला डालेंगे।
इसको इस तरह पलटा देंगे। लीजिए आपका जालीदार दोसा तैयार हो गया खाने के लिए। दोसा खाने के लिए रेडी है। तो आप इसे सांभर के साथ, चटनी, गन पाउडर वाली चटनी के साथ और नारियल की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो आपको कैसी लगी हमारी ये रेसिपी, कृपया कमेंट करना, लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। आप भी बनाइए, खाइए और बताइए आपका कैसा बना, आपको कैसा लगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।